हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आपका स्वागत है फिर से मेरे चैनल technical verbs में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 2022 में क्या आपको BROADBAND लगवाना चाहिए या FIBER Connection लगवाना चाहिए, क्योंकि ये दोनों एक अलग टेक्नोलॉजी है। BROADBAND और FIBER INTERNET दोनों प्रोवाइड करते हैं, बट टेक्नोलॉजी दोनों की अलग है। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे कि 2022 में आपको कौन सा लगवाना चाहिए जिससे कि आपका उसमें फ़ायदा हो। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं पहले आपको समझा देना चाहता हूँ कि टेक्नोलॉजी किस तरीके से वर्क करती है BROADBAND और फाइबर की। तो पहले बात करें BROADBAND की, तो आपको पता है कि अगर आप BROADBAND लगाते हो तो उसमें एक आर जे फोर्टी फाइव का केबल आपके घर तक आता है, ऑफिस से घर तक। तो इस तरीके से आर जे फोर्टी फाइव केबल है जो आपके घर तक पहुंचता है और बाद में वो राउटर या पीसी में डायरेक्टली कनेक्ट हो जाता है। उसमें जो वायर है वो यूज़ होता है, उसमें एक तार होता है जिसके ज़रिए आपके घर तक है वो INTERNET पहुंचता है। उन तरीके से आप जो यूज़ करते हो INTERNET, उसे एक BROADBAND कहा जाता है और उसमें आर जे फोर्टी फाइव केबल का यूज़ होता है। फाइबर की बात करें तो दोस्तों फाइबर में बिल्कुल ही अलग से एक वायर होता है। फाइबर ऑप्टिकल का जो वायर होता है वो बहुत पतला जो तार होता है और उसमें जो तार होता है दोस्तों उसमें जो फाइबर लेज़र होता है, लेज़र लाइट जिसे कहा जाता है, उस उसके ऊपर से वो वर्क करता है। जैसे कि आपको पता है कि अंदर जो तार होते हैं वो प्लास्टिक तार होते हैं दोस्तों, उसमें जो लेज़र लाइट होती है उसके ज़रिए से INTERNET चलता है और जो INTERNET है उस तरीके से आपके घर में आता है। वो जो वायर होता है वो बिल्कुल ही प्लास्टिक अलग टेक्नोलॉजी का फाइबर वायर होता है और उसके ज़रिए आपको एक बेहतरीन fiber INTERNET प्रोवाइड होता है। दोस्तों बात करें तो दोनों टेक्नोलॉजी की, तो गाइज़ अभी के टाइम पे 2022 में फाइबर टेक्नोलॉजी आने लगी है इंडिया में। पहले BROADBAND technology R J forty five cable की टेक्नोलॉजी चलती थी और अभी जो ज़्यादातर टेक्नोलॉजी है वो फाइबर की चल रही है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अभी अगर आप सोच रहे हो कि आपको एक INTERNET घर पे लगवाना है तो आपके पास तीन ऑप्शन रहने वाले हैं। एक BROADBAND जो आर जे फोर्टी फाइव केबल के ज़रिए आपके घर पे आता है, दूसरा फाइबर जो मैंने आपको बताया लेज़र लाइट के ज़रिए आपके घर में एक फाइबर ऑप्टिकल केबल के थ्रू आपके घर में आता है, और तीसरा है वो directly without any wire, wireless technology से। आपको पता है कि कुछ कुछ BROADBAND है वो वायरलेस टेक्नोलॉजी से आपके घर में INTERNET प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि ऊपर छा छतरी, छोटा छतरी, सॉरी पिक्चर छोटा एक छोटा एक आप कहते हो ना एंटीना जैसा है, वैसा लगा के आपके जो घर में है वो INTERNET प्रोवाइड करते हैं। बट मैं वायरलेस INTERNET के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ गाइज़, इतना ज़्यादा वो सक्सेस मैं अपने तरीके से बोलूँ तो नहीं है, क्योंकि जब भी बादल बीच में आ जाते हैं तो आपका जो INTERNET है बहुत ही लॉस होता है। तो इसके बारे में हम किसी और VIDEO में बात करेंगे। तो आज के VIDEO में तो आपको BROADBAND और FIBER के बारे में बताना चाहता हूँ। अगर अब आप FIBER लगवाना चाहते हैं तो FIBER भी अच्छा है, BROADBAND भी अच्छा है दोस्तों, बट कुछ कुछ लगाने का कुछ कुछ टाइम होता है। जैसे कि अभी पहले सभी के घर पे BROADBAND था तो BROADBAND काफ़ी अच्छा था और काफ़ी बढ़िया लगता था, और इस टाइम पे उस टाइम पे ज़्यादा स्पीड का इतना ज़्यादा नहीं था। और अभी के टाइम पे ज़्यादातर जो वर्क है वो डिजिटल हो गया है, ज़्यादातर वर्क INTERNET के ऊपर शिफ्ट हो गया है, इसलिए INTERNET के ऊपर ज़्यादा लोड आ रहा है, इसीलिए ही INTERNET का जो स्पीड है वो ज़्यादा देना या ज़्यादा हमें चाहिए, ऐसा मैं अगर कहूँ तो भी चलेगा। तो गाइज़ अभी के टाइम पे मैं आपको कहूँ तो अगर आपको 40 या 50 एम बी तक अगर आप स्पीड चलाना चाहते हो तो आप एज ए BROADBAND ले सकते हो, अच्छा है, ऐसा नहीं है, बट इसमें थोड़ा सा स्पीड है वो फ्लक्चुएट होता है, वेरिएबल नहीं होता है। मैं आपको समझा देना चाहता हूँ कि BROADBAND जो होता है उसमें अपलोड और डाउनलोड स्पीड अलग-अलग आता है। जैसे कि डाउनलोड स्पीड आप सपोज समझो तो एज ए एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, अगर डाउनलोड स्पीड 10 एम बी तक आता है तो अपलोड स्पीड उससे कम हो जाएगा, 5 या 4 एम बी तक ही आएगा, तो उस बात का इसमें ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। अगर आप फाइबर ऑप्टिकल केबल वाला INTERNET लगाते हो तो गाइस काफ़ी अच्छा INTERNET है, और अभी के टाइम पे और आगे के टाइम में फ्यूचर में भी आपको FIBER INTERNET का ही सब कुछ सपोर्ट दिखेगा, क्योंकि FIBER INTERNET एक लेज़र टेक्नोलॉजी से वर्क करता है और उसमें ज़्यादातर स्पीड आपको देखने को मिलती है और काफ़ी वेरिएबल स्पीड देखने को मिलती है। उसमें मैं बात करूँ डाउनलोड और अपलोड की तो दोनों स्पीड सेम आती है, अपलोड की भी सेम आएगी टेन एम बी पी एस और डाउनलोड को डाउनलोड की भी स्पीड है वो टेन एम बी पी एस, यानी कि दोनों एक जैसी ही स्पीड आपको मिलेगी। और ज़्यादातर हाई स्पीड आपको फाइबर केबल के थ्रू ही आपके घर तक पहुंचेगा दोस्तों। अगर आपको अस्सी या हंड्रेड एम बी तक या उससे ज़्यादा अगर स्पीड चाहिए तो आपको फाइबर ही लगवाना पड़ेगा, तो आपका BROADBAND में नहीं होगा। और मैं दूसरा एक नेगेटिव पॉइंट के बारे में बात करूँ BROADBAND का, तो उसमें गाइज़ स्पीड ऊपर डाउन ऊपर डाउन होगी, कभी कभार स्पीड गिर भी जाती है गाइज़, वो उसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम फेस होता है। और मैं एक्चुअली मैं भी यूज़ करता हूँ G T P L fibre broadband, but मैं बात करूँ तो जी टी पी एल में अभी मुझे आर जे फोर्टी फाइव मिला है, यानी कि BROADBAND कनेक्टिविटी मिली है, तो उसमें भी मुझे स्पीड का थोड़ा सा इश्यू आता है। इसलिए हम बात करते हैं FIBER के बारे में। तो FIBER अगर आप लगाते हो तो उसमें आपको एक अच्छे से स्पीड वेरिएबल स्पीड दिखेगी, आपकी कम भी स्पीड नहीं आएगी और ज़्यादातर स्पीड आपकी नीचे भी नहीं आएगी। एक वेरिएबल स्पीड के थ्रू आपका जो FIBER Connection है वो चलेगा।
गाइस बात करें कनेक्टिविटी की तो गाइस बहुत ही अच्छी कनेक्टिविटी फाइबर की होती है कंपेयर टू BroadBand. BroadBand की कनेक्टिविटी इतनी ज़्यादा नहीं होती क्यों क्योंकि BroadBand का जो R J forty five cable है दोस्तों, जितना लंबा बिछेगा उतना आपका जो नेटवर्क है वो लॉस होने के चांसेस है फाइ केबल के थ्रू। अगर आप फाइबर लगाओगे तो उसमें आपका जो डेटा है वो लॉस नहीं होगा गाइस, उसमें स्पीड आपको अच्छे से मिलेगी। और जो BroadBand का R J forty five cable है उसमें आपको स्पीड ऐसे अच्छे से नहीं मिलेगी। और प्लान की बात करें तो आपको BroadBand में फाइबर के कंपेयर टू BroadBand में आपको कम प्लान मिलेंगे, लिमिटेड प्लान मिलेंगे और फाइबर में आपको ज़्यादा प्लान देखने को मिले मिलेंगे ज़्यादा स्पीड में। प्राइसिंग की बात करें तो गाइज़ BroadBand आपको थोड़ा सा महंगा लगेगा कंपेयर टू फाइबर, क्योंकि फाइबर के दाम बहुत ज़्यादा अच्छे हैं BroadBand के मुकाबले। पहले बात करूँ तो BroadBand की, तो गाइज़ अगर आप BroadBand कोई भी प्लान लोगे तो उसमें आपको सिक्स मंथ से ही स्टार्ट होगा, six month, eight month, twelve month इससे ही स्टार्ट होगा, तो आपको एक ही साथ पे करना होगा। और अगर आप फाइबर लगाओगे तो फाइबर में वन मंथ से भी स्टार्ट होता है, आप पोस्ट पेड या प्रीपेड तरीके से यूज़ कर सकते हो। वन मंथ का रिचार्ज करके आप एक महीने, दो महीने, तीन महीने ऐसे करके रिचार्ज करके आप फाइबर में काफ़ी अच्छे से गाइज यूज़ कर पाओगे। और बेटर ऑप्शन है कि फाइबर रिचार्ज के मामले में भी काफ़ी एक बेटर ऑप्शन मुझे दिख रहा है दोस्तों। और मैं मानूँ तो इंडिया में अगर आप जानो तो BroadBand G T P L company है, वो अभी पूरी तरीके से फाइबर नहीं दे रही है। बाकी हीथवे BroadBand है, कई सारे BroadBand अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग लोकेशन में है। फाइबर के मामले में बात करूँ तो कई सारी फेमस कंपनियाँ जैसे कि जियो फाइबर है, एयरटेल फाइबर है, जी टी पी एल वैसे करके फाइबर सभी को नहीं दे रहा है, बट धीरे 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 सभी लोकेशन में वो फाइबर बिछा रहा है। बाकी B S N L fibre है, वो ओरिजिनली फाइबर देता है, आपको घर तक फाइबर प्रोवाइड करता है। तो काफ़ी फाइबर आने से काफ़ी कंपनियां हैं वो अच्छी हो गई है और आपका जो INTERNET का स्पीड भी है वो काफ़ी बेहतरीन हो गया है BroadBand के मुकाबले। तो दोस्तों फाइनली मैं आपको बताऊं तो अगर आप अभी के टाइम पे 2022 में अगर सोच रहे हो दोस्तों, तो गाइज़ प्लीज़ फाइबर में जाइए। अगर आपके एरिया में नहीं है, अगर आपको BroadBand ही लगवाना पड़ रहा है, मैं ये बोल रहा हूँ पड़ रहा है, तो आप BroadBand ऐसे लगवा सकते हो। बट आपकी सिटी में फाइबर भी है और BroadBand का जो वायर भी है, तो गाइज़ प्लीज़ फाइबर में जाइए। फाइबर में बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ है, स्पीड अच्छी मिलती है और प्लान भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। अगर आप कंफ्यूजन हो कि कौन सा कंपनी ले तो मैं आपको कंपनी फाइबर का बता देना चाहता हूँ। जियो फाइबर है और एयरटेल फाइबर है, फाइबर है, दो कंपनी में आपको सजेस्ट करूँगा। और बी एस एन एल, हाँ जो B S N L fibre भी है वो भी काफ़ी अच्छी कंपनी है। गांव में विलेजेस में बी एस एन एल पहुँच जाता है, पहले जैसा बी एस एन एल नहीं है, काफ़ी अच्छा है, तो आप बी एस एन एल भी ऐसे ले सकते हो। और जी टी पी एल के मामले में मैं आपको बता देना चाहता हूँ guys, G T P L fibre है बट वो आधे तक ही फाइबर केबल देता है, बाद में वो directly R J forty five cable सभी के घर पे प्रोवाइड करता है, तो वो असली से फाइबर नहीं देता है, उसमें भी आपका डेटा का लॉस है और स्पीड का भी लॉस है। तो गाइस मैं जी टी पी एल में फाइबर में नहीं एंट्री देता हूँ, मैं सिर्फ तीन कंपनी को एंट्री देता हूँ, जियो, एयरटेल, बी एस एन एल। अगर आपको लगवाना है तो तीन कंपनी में से आप कोई भी कंपनी में जा सकते हो। और मैं आपको बताना चाहता हूँ गाइस, अभी के अभी के टाइम पे फाइबर मस्ट इम्पोर्टेंट, आपको फाइबर ही लगाना चाहिए, क्योंकि आगे के टाइम में फाइबर ही बिछेंगे, ज़्यादा स्पीड होगी, सब कुछ डिजिटल में शिफ्ट हो रहा है, तो आगे के टाइम में ज़्यादा स्पीड आपको चाहिए, इसीलिए अभी के टाइम पे आप फाइबर ही लगाओ, जिससे कि आगे आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। सो दोस्तों, मैंने इस वीडियो में आपको सभी कुछ चीज़ें अच्छी तरीके से समझा दी है, आपके माइंड में है वो घुसा दी है, तो प्लीज़ समझ लेना और अच्छे से आपका जो भी INTERNET Connection है वो लगा लेना। तो दोस्तों बताइए मुझे कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा गाइज़, अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना, साथ ही साथ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you so much watching my channel, thank you so much.